हेलो एवरीवन, आज हम मैं class 7 का Mathematics की exercise 1.1 को सॉल्व करेंगे। तो चलिए देख शुरू करते हैं। पहले जो क्वेश्चन हमको दिया है वो है कि write down a pair of integer whose sum is minus seven. हमको एक ऐसा पेयर बनाना पड़ेगा, हमको एक ऐसा जोड़ बनाना पड़ेगा जिसका सम होगा माइनस सेवन। सम मतलब प्लस करना। तो हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं? तो हम ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, हम ले सकते हैं minus four minus four plus minus three. तो एक पेयर लिया हमने minus four and minus three. तो इन दोनों को सम करने से आएगा माइनस फोर प्लस माइनस में माइनस होता है and then minus three is equal to, हमें पता है कि अगर दो नंबर माइनस में है तो वो प्लस हो जाता है। तो क्या होगा, फोर प्लस थ्री हो जाएगा सेवन, जो बड़ा है उनके आगे माइनस है तो हम इसमें माइनस दे देते हैं। तो हम ऐसे इसको सॉल्व कर सकते हैं। हम और एक पेयर ऐसे ले सकते हैं कि minus five plus minus two. तो इस पेयर को भी हम सॉल्व करके माइनस सेवन ला सकते हैं कि कैसे क्या होगा, माइनस फाइव माइनस टू कितना आएगा, माइनस सेवन। तो ऐसे हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो नेक्स्ट दिया है कि डिफरेंस इज माइनस टेन। हमें एक पेयर लेना है तो हम ले सकते हैं क्या, minus twenty minus minus ten हम ये ले सकते हैं। तो क्या होगा, माइनस ट्वेंटी माइनस माइनस में क्या होगा, प्लस होगा, देन टेन। तो क्या होगा, माइनस ट्वेंटी प्लस टेन आएगा माइनस टेन। तो हम ऐसे इसको सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सम इज जीरो। तो हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, हम इसको सॉल्व कर सकते हैं ऐसे, minus five plus five is equal to zero. हम और भी पेयर ले सकते हैं जैसे कि minus ten plus ten is equal to zero. हम और भी ऐसे पेयर ले सकते हैं जैसे कि minus twenty plus twenty is equal to zero. तो आप ऐसे पेयर लेके इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया है, टू ए में दिया है write a pair of negative integers whose difference give eight. हमें एक ऐसा पेयर लिखना पड़ेगा जिसमें नेगेटिव इंटीजर हो तो उसका डिफरेंस आएगा एट। तो हमें कैसे कर सकते हैं, हम इसको ऐसे सॉल्व कर सकते हैं कि हम पहले ले सकते हैं माइनस एट प्लस सिक्सटीन कितना हो जाएगा, माइनस एट प्लस सिक्सटीन करने से हमको मिलेगा प्लस एट। तो हम ऐसे इसको सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट में क्या दिया है, नेक्स्ट में दिया है कि write a negative integer and a positive integer whose sum is minus five. तो हमको एक ऐसा पेयर लेना पड़ेगा जिसका एक नेगेटिव इंटीजर होगा और एक पॉजिटिव इंटीजर होगा और उसका सम जो होगा, उसका जो प्लस होगा वो होगा माइनस फाइव। तो हम इसको कैसे ले सकते हैं, हम तो हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, हम इसको सॉल्व कर सकते हैं ऐसे, माइनस हम ले सकते हैं minus ten and plus five, कितना हो जाएगा माइनस टेन प्लस फाइव करने से हो जाएगा माइनस फाइव। और हम ले सकते हैं, अ, minus fifteen plus ten, minus fifteen plus ten करने से कितना आएगा, माइनस फाइव आएगा। तो हम इस क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन में है write a negative integer and a positive integer whose difference is minus three. हमको एक पॉजिटिव इंटीजर लेना है और एक नेगेटिव इंटीजर लेना है और इसका जो डिफरेंस आएगा वो माइनस थ्री आएगा। तो हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, हम इसको ऐसे सॉल्व कर सकते हैं minus two minus plus one, एक पॉजिटिव इंटीजर लिया और एक नेगेटिव इंटीजर लिया, तो ये क्या होगा, ये होगा minus two and minus one. Minus two और माइनस वन करने से क्या मिलेगा, हमें मिलेगा माइनस थ्री। तो इस क्वेश्चन को हम ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है in a quiz team A scored minus forty, ten and zero, then team B scored ten, zero and minus forty. In three successive round which team scored more? Can we say that we give and add integer in any order? तो हम इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, तो देखिए हम इस क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। पहले हम लिख लेते हैं team A, team A is equal to minus forty, हम इसको सम कर देते हैं, कितना आएगा minus forty plus ten plus zero, क्या हो, तो कितना आएगा माइनस फोर्टी प्लस टेन करने से कितना आएगा minus thirty plus zero, minus thirty plus zero करने से क्या आएगा माइनस थर्टी। एंड देन हम कर, एंड देन हम सॉल्व करते हैं टीम बी को। टीम बी को कितने स्कोर मिला, then team B is equal to team B का स्कोर क्या किया था ten plus zero plus minus forty, तो टेन प्लस जीरो करने से क्या आएगा टेन आएगा, एंड, अ, इस साइड में क्या है माइनस फोर्टी है, तो टेन माइनस फोर्टी करने से क्या आएगा माइनस थर्टी। तो हम ऐसे इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो हमारे जो क्वेश्चन में था कि, आ, किसका स्कोर ज़्यादा है, तो किसी का स्कोर ज़्यादा नहीं है, दोनों का माइनस थर्टी है, दोनों का स्कोर इक्वल है। आज हम class 7 का Mathematics की 1.1 एक्सरसाइज को सॉल्व किया। तो नेक्स्ट क्लास में हम exercise 1.2 को देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।